दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं मिस्र के पिरामिड के बारे में, जो दुनिया की प्राचीन रहस्यमय संरचनाओं में से एक है। गीजा के महान pyramid, the great pyramid of Giza, दुनिया के सबसे प्रसिद्ध स्थलों में से एक है, लेकिन वे अभी भी अज्ञात रहस्य से भरे हुए हैं। सदियों से यह पिरामिड जिज्ञासा का विषय बने हुए हैं और आज भी दुनिया भर के कई वैज्ञानिक इन पिरामिडों को अनुलेख करने के कार्य में लगे हुए हैं। गीजा में तीन प्रमुख पिरामिड स्थित हैं और इन्हें खुफू, खफरे और मेनकौर के नाम से भी जाना जाता है। मिस्र के पिरामिड मिस्र में स्थित प्राचीन चिनाई वाली संरचनाएं हैं। मिस्र के पिरामिड ऐसे समय में बनाए गए थे जब मिस्र दुनिया की सबसे समृद्ध और सबसे शक्तिशाली सभ्यताओं में से एक था। पिरामिड का फर्श वर्गाकार चौकोर होता है, लेकिन ऊपरी भाग त्रिकोणीय यानी नोकदार होता है। उसकी ऊंचाई करीब चार सौ से पाँच सौ फीट होती है और इनकी दीवारें ढलान वाली होती हैं। गीजा में तीन पिरामिडों में सबसे पुराना और सबसे बड़ा, जिसे the great pyramid के रूप में जाना जाता है, प्राचीन विश्व के प्रसिद्ध सात अजूबों में से एकमात्र वर्तमान संरचना है। महान पिरामिड को खुफू का महान पिरामिड या अखैत खुफू के नाम से भी जाना जाता है, जिसे पत्थर के अनुमानित दो पॉइंट तीन मिलियन ब्लॉक हैं। एक अनुमान के अनुसार गीजा के पिरामिड को बनाने में तेईस लाख पत्थरों के टुकड़ों का इस्तेमाल किया गया था, जिसका वजन दो से तीस टन और कुछ का वजन तो पैंतालीस हजार किलोग्राम था। पिरामिड को बनने में औसतन दो सौ साल लगे और गीजा के महान पिरामिड को बनाने में पिचासी साल लगे। इसका मतलब यह हुआ कि एक समय में एक नहीं बल्कि कई पिरामिड बनाने का कार्य चल रहा था। जोसर का पिरामिड मिस्र का सबसे पुराना पिरामिड माना जाता है, जिसे सत्ताईसवीं शताब्दी ईसा पूर्वी के दौरान सक्कारा नेक्रोपोलिस में बनाया गया था। इस बात पर सही सही अंदाजा लगाना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन गीजा के पिरामिड को बनाने में करीब साठ लाख टन सामग्री का इस्तेमाल किया गया था। मिस्र के पिरामिडों की अनुमानित आयु चार हजार पाँच सौ वर्ष है, लेकिन वे अभी भी बरकरार हैं। उनके अभी तक स्थित रहने का एक कारण है उनमें इस्तेमाल किया गया मोर्टार पत्थर, जो आम पत्थर से अधिक मजबूत होता है। प्राचीन लोगों द्वारा मिस्र के पिरामिडों का उपयोग राजाओं की कब्र की रक्षा के लिए किया जाता था, जो मानते थे कि मृत्यु के बाद एक नया जीवन प्राप्त होता है। The great pyramid of Giza अब तक का सबसे ऊंचा पिरामिड है, जिसकी ऊंचाई चार सौ अस्सी पॉइंट छह फीट थी और अब ऊपर से पच्चीस फीट ढह जाने के बाद चार सौ पचपन पॉइंट चार फीट रह गई है। यह पिरामिड लगभग तीन हजार आठ सौ इकहत्तर वर्षों तक दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बना रहा, लेकिन सन तेरह सौ ग्यारह में इंग्लैंड ने पाँच सौ चौबीस फीट ऊंचे गिरजाघर का निर्माण कर इस रिकॉर्ड को तोड़ दिया। इंग्लैंड का यह गिरजाघर अभी भी दुनिया का दूसरा सबसे ऊंचा गिरजाघर है। गीजा के महान पिरामिड की रक्षा एक महान रहस्यपूर्ण मनुष्य द्वारा की जाती है। यहाँ दुनिया की सबसे बड़ी पत्थर की मूर्ति भी है और इसे खफरा के राजा का चेहरा माना जाता है। great pyramid पृथ्वी पर सबसे सटीक संरचना है, जो उत्तर दिशा यानी नॉर्थ डायरेक्शन दिखाती है। मिस्र के लोगों ने हजारों साल पहले केवल ज्योतिष विद्या की मदद से ही ऐसा कर दिखाया था। पिरामिड का अग्रभाग उत्तर दिशा में केवल तीन से सात डिग्री गलत है और यह इसलिए संभव है क्योंकि पृथ्वी का उत्तरी ध्रुव समय के साथ बदलता रहता है, इसलिए एक समय में पिरामिड अपने स्थान पर परिपूर्ण था।
great pyramid के किनारे किसी अवतल लेंस की तरह प्रतीत होते हैं। यह एकमात्र पिरामिड है जिसमें यह विशेषता है। गीजा के महान पिरामिड और अन्य दो पिरामिडों में कुछ नकली और एक असली दरवाजा था। इस दरवाजे को इतने शानदार तरीके से बनाया गया है कि यह अठारह टन वजनी होने के बाद भी एक झटके में खुल जाता है। pyramids के अपने ही फायदे हैं। तीन पिरामिड खुफरू और खफरे मेनकौर एक ही तारे की दिशा में हैं, जो ओरियन बेल्ट के नक्षत्र को बताते हैं। बाहर बहुत गर्म होने के बाद भी पिरामिड के अंदर का तापमान हमेशा बीस डिग्री सेल्सियस रहता है। चार हजार वर्ष पहले पिरामिड एक दर्पण की तरह चमकते थे, क्योंकि वे पॉलिश किए गए सफेद चूना पत्थर से ढके होते थे जो सूर्य के प्रकाश को प्रतिबिंबित करते थे। इन पिरामिडों में चमक इजराइल की पहाड़ियों से और शायद चांद से भी देखी जा सकती है। मिस्र के पिरामिड में मिले मकबरों से इस बात के भी प्रमाण मिलते हैं कि प्राचीन काल के लोग न केवल इंसानों को बल्कि जानवरों के शवों को भी ममी के रूप में अपने परिजनों के शव के साथ दफनाते थे। पिरामिडों में सबसे बड़ी संख्या मिस्र में नहीं बल्कि उत्तरी अफ्रीका के सूडान देश में है। दुनिया का सबसे बड़ा पिरामिड मिस्र में नहीं बल्कि मैक्सिको का the great pyramid of Cholula है, जिसका आधार चौदह सौ अस्सी फीट है। बारहवीं शताब्दी में कुर्द सुल्तान अल अजीज और मिस्र के दूसरे अयूबी सुल्तान ने गीजा पिरामिड को नष्ट करने की कोशिश की थी, लेकिन असफल रहे क्योंकि पिरामिड बहुत बड़ा था। महान पिरामिड को गणित की कुंडली भी कहा जाता है, जिससे भविष्य की गणना की जा सकती है। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।